सुष्मा जी, एक यही उम्मीद है कि यूके में जो दिखाई दिया ब्राजील में जो दिखाई दिया अमेरिका में जो दिखाई दिया कि यह बाद की वेवस आई बहुत तेज बहुत ज्यादा बढ़ गई लेकिन खत्म भी जल्दी हुए बस यही एक उम्मीद है क्या scientifically यही उम्मीद की जाए इंडिया में भी तो पहली चीज तो ये pandemic है मतलब ये worldwide है और किस country में पहली लहर आई किस country में दूसरी लहर आई वो उससे हम सब लोगों ने सीखना चाहिए था दूसरा जो है कि कंसिस्टेंसी मतलब जो आप जो चीज बोल रहे हैं वो आप बराबर दोहराते रहिएगा और उससे लोगों के बहेवियर से भी पता चलना चाहिए मैं जितनी माँ टेलिविशन देखते हूं इतने बिना मास्क लगाई हुए लोग घूम रहे हैं बड़े- gatherings हो रहे हैं चाहे शादी के नाम पे चाहे फेस्टिवल के नाम पे फरस्ट मेश जब आया था तो मैं मानती हूं कि दुनिया में किसी को नहीं मालूम था कि इसी क्या right treatment है ये नहीं मालूम था हमें कि इसको बचाने के लिए रिखर करना चाहिए और ये भी नहीं हमारे पास वाक्सीन भी तयार नहीं थी तो पहली वेव में तो सब एक यी तरह से थे और जब दूसरी वेव कुछ कंट्री में आई जैसे यूके में जब सकेंड वेवाई तो एंटिसपेशन था एक यह था कि आई की सकेंड वेव और सेखिंड वेव के लिए तयार थे हम लोग खाली इसलिए सकेंड वेव यहां की भी सकेंड वेव जस्पानिश फ्लु जो ना से जादा सेकंड वेव में आप क्या नुकसान होएगा जो जाने जाती हैं इसमें बिमार लोग होते हैं हर एज के लोग सफर करते हमारे पास खाली एक एडवांटेजिस सिच्वेशन अभी है कि सेकंड वेव में हमारे पास में वैक्सीन है यह एक बड़ी बात है आपको जिजी से बड़ी ज़रूर है लेकिन खत्म जल्दी होगी यह अंताजा लगाया जा सकता है बाकी देशों का हाल देखकर बिलकुल नहीं क्योंकि हमारी फर्स्ट वेव में भी तीन महीना लोगडाउन था हम नौ जनवरी से हमारा लोगडाउन शुरू हुआ था जो इस बड़ी ताकीद है और हमारे साथ एक और विशेशक की जुड़ गये हैं डॉक्टर अनिल पांडे जरा उनके पास भी मैं चला जाओं डॉक्टर अनिल पांडे मैं वैक्सिनेशन की तरफ जाना जा रहा हूं क्योंकि एक बात अभी सुश्मा जी ने कही कि इस बाद बस यह रही फार्ख है कि हमारे हाथ में एक हथियार है वैक्सिनेशन लेकिन क्या इसको लेके जो स्टार्टिजी होनी चाहिए पहले तो मैं यह समझना चाहता हूं वैक्सिनेशन का मकसद क्या था हमारा एक इंडिवीजुल में इम्मूनिटी पैदा करना और देखिए इसका आप समझ सकते हैं कि जब तक आप 70 परसेंट नहीं कर पाएंगे तो हर्ट इम्मूनिटी की हम सोच भी नहीं सकते और अभी हम तकरीबन 10 परसेंट के आसपास ही वैक्सिनेट कर पाएंगे तो वो टाइम लगेगा तो अभी दूसरा है कि वैक्सिनेशन की दायरा बढ़ाया जाए इस पीज बढ़ाई जाए फिक्र आपकी सुमवार से शुकरवार रात नौ बजे सिर्फ टीवी नाइन भारत वर्ष पर